नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ का आधुनिक इतिहास। इससे पहले भी हमने इतिहास के कुछ और वीडियो बनाए हैं जिसमें हमने प्राचीन छत्तीसगढ़ का इतिहास, मध्यकालीन छत्तीसगढ़ का इतिहास दो अलग-अलग वीडियोस में देखे थे। उसके बाद हमने देखा था क्या, आधुनिक छत्तीसगढ़ का इतिहास। आधुनिक छत्तीसगढ़ का जो इतिहास है वो बहुत बड़ा चैप्टर है जिसको एक वीडियो में बना पाना, उसको रिवाइज करा पाना संभव नहीं था। इसीलिए COCO का जो टीम है आपके जो स्टूडेंट के हित को ध्यान में रखते हुए इसको दो पार्ट में क्या किया गया, बनाया गया है। तो पहले पार्ट में हम लोग 1741 से लेकर आपके 1920 तक अपन क्या कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। आज के इस वीडियो में आप क्या देखने वाले हैं, 1920 से लेकर स्वतंत्रता आंदोलन तक, उसके बाद स्वतंत्रता तक 1947 तक हम क्या करेंगे, देखने वाले हैं। इसमें खास बात यह है कि छत्तीसगढ़ में कौन-कौन से स्वतंत्रता आंदोलन संबंधी क्या हुए, आंदोलन हुए हैं। दूसरे जो आपके राष्ट्रीय स्तर पे जो आंदोलन हुए हैं उसके छत्तीसगढ़ पे क्या प्रभाव हुआ, इन सभी चीजों के ऊपर आज के इस सेशन में क्या होगा, चर्चा होगा, एक मंथन होगा। क्लियर जी? तो बिना किसी देर के, बिना किसी विलंब के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो का, जिसे हम क्या बोल रहे हैं, आधुनिक छत्तीसगढ़ के इतिहास का भाग दो। क्लियर जी? आगे चले क्या, पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न क्या पूछ रहा है, गांधी जी के प्रथम आगमन में गांधी के जी के साथ कौन राष्ट्रीय नेता आए थे? ऑप्शन देखो, सबसे पहली तो मैं आपको आंसर बता देता हूं, कौन, मौलाना शौकत अली। <coughs> बात करें मौलाना शौकत अली का, तो मौलाना शौकत अली जी आए थे। अब ये मौलाना शौकत अली जी है कौन, यहां से भी आपको प्रश्न पूछता है। ये थे आपके लिए कौन, खिलाफत आंदोलन के क्या थे जी, या खिलाफत जो समिति आपके लिए राष्ट्रीय स्तर पे बना था उसके संस्थापक माने जाते। क्लियर जी? पहला प्रश्न ये पूछता है। अब आपको पूछेगा कि गांधी जी अगर छत्तीसगढ़ आए थे तो क्यों आए थे, तो भाई यहां हुआ था आपके लिए क्या, कंडेल नहर सत्याग्रह। कंडेल नहर सत्याग्रह। अब ये कंडेल नहर सत्याग्रह कब हुआ था, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो पेपर में पूछता है। ये हुआ था 1920 में। क्लियर जी? कंडेल, तो कंडेल क्या था, एक ग्राम था भाई। अब ये ग्राम जो कहां पे है, धमतरी पे। अब एक कंडेल ग्राम, आप अगर धमतरी गंगरेल डैम घूमने गए होगे तो आपको क्या होगा, दिखता है। तो आपको याद रखना है गंगरेल डैम।
आपको याद रखना है क्या, गंगरेल डैम। ये गंगरेल जो डैम है ये बना था लगभग आपके लिए 1915 में। जब ये 1915 में बना तो क्या अंग्रेज सरकार इसके ऊपर बहुत सारा धनराशि लगा चुका था। अब वो चाहता था कि वो चाहते थे क्या कि जो वहां के किसान हैं उसकी भरपाई करे, लेकिन भैया हम लोग तो शंकर भगवान को मानते हैं, हमको पानी की जरूरत नहीं होती, कहाँ से, डैम से। अभी अब क्या हो गया, वातावरण बदल गया, अब 100 साल पार हो गए हैं ना, अब वातावरण खराब हो गया, अब हमको चाहिए रहता है डैम की आवश्यकता। क्लियर जी? तो डैम की आवश्यकता पड़ती है। तो 1915 में जब क्या हुआ, डैम का क्या हुआ जी, निर्माण हुआ, तो लगभग 10 साल के लिए अनुबंध होने थे। लेकिन जो ये अनुबंध होने वाला था, ये जो कॉन्ट्रैक्ट होने वाला था, ये बहुत महंगा था। तो क्या किया, किसानों ने मना कर दिया। क्या किया जी, किसानों ने मना कर दिया। अब किसानों ने मना किया, लेकिन वो अंग्रेज हैं, वो तो अपनी सुनते हैं, बनाते हैं और सीधा थोपते हैं करके, ऐसा वाला बात था। तो ये सीधा चीजों को क्या करना, थोपना चालू कर दिए। अब बोले कि आपको कॉन्ट्रैक्ट कराना ही पड़ेगा। इधर कंडेल ग्राम के जो किसान थे वो बोल रहे हैं कि हमको पानी नहीं चाहिए, हम शंकर भगवान के भक्त हैं और हमको पानी हो जाती है, तो हम पानी क्यों ले आपसे। तब क्या किए अंग्रेज लोग, क्या किए, चोरी का आरोप लगाते हैं। किसका चोरी, पानी चोरी का, पानी चोरी का आरोप लगाते हैं। और एक क्या करते हैं, सामूहिक आर्थिक जुर्माना, सामूहिक क्या बोला, सामूहिक आर्थिक जुर्माना लगा देते हैं। लगभग कितने रुपए का, आज से 100 साल पहले की बात है भाई, लगभग 105 साल पहले की बात है, 4033 रुपए। दूसरा एक बुक लिखोगे तो वो लिखता है तिरालीस सौ तीन रुपए। तो ये दोनों इंटरचेंज हो गया, ठीक है। ये आप अपने विनय का, अपनी बुद्धि का प्रयोग करें भाई कि किसको आंसर लेना, ऐसा आपको कंट्रोवर्शियल नहीं पूछेगा। तो आपको याद रखना, सामूहिक आर्थिक जुर्माना लगाया गया कहाँ पे, ये जो कंडेल ग्राम के किसान थे उनके ऊपर। अब कंडेल ग्राम में एक जन क्या थे, व्यक्ति थे, क्रांतिकारी थे, उनका नाम है हमारे पास क्या, बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव। ये जो बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव जी थे, इनके दो जन मित्र हैं और इनको त्रिमूर्ति कहा जाता है। क्या है, बाबू सुंदर नारायण। तो आपको याद रखना है बाबू सुंदर नारायण। तो सुंदर से याद रखना है कि आपको सुंदर लाल शर्मा, और आपको याद रखना है क्या, नारायण दास मेघावाले।
ठीक है जी, तो आपको याद रखना नारायण दास मेघावाले, आपको याद रखना है क्या सुंदरलाल शर्मा, आपको याद रखना है बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव, ये तीनों को एक मीटिंग बैठाते। अब एक मीटिंग बैठाते हैं तब ये एक निष्कर्ष में निकलते हैं कि इसका विरोध करना पड़ेगा। आज अंग्रेज हमारे ऊपर एक चीज थोप रहे हैं, कल हो सकता है और बहुत सारा चीज थोपे। ये तीनों कोई प्लान करते हैं। <coughs> सुंदरलाल शर्मा जी, आपको पूछता है छत्तीसगढ़ की सुंदरलाल शर्मा को छत्तीसगढ़ के किसकी संज्ञा दी गई है? मंगल पांडे, गांधी क्या बोलते हैं? ठीक है जी, तो आपको याद रखना सुंदरलाल शर्मा। ये जो सुंदरलाल शर्मा, इनको बोला जाता है छत्तीसगढ़ का गांधी। ये जो छत्तीसगढ़ के गांधी है, जाते हैं भारत के गांधी महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के पास जाते हैं छत्तीसगढ़ के गांधी, नाम क्या है? सुंदरलाल शर्मा। और ये रिक्वेस्ट करते हैं कि गांधी जी आप छत्तीसगढ़ आइए। तो गांधी जी छत्तीसगढ़ कब आते हैं ये भी पूछता है। तो आ, तो आपको याद रखना है क्या? असहयोग आंदोलन। तो असहयोग आंदोलन के दौरान के दौरान छत्तीसगढ़ में गांधी जी का प्रथम आगमन होता है। तो आपको ये याद रखना है कब आए थे, ठीक है जी। अब छत्तीसगढ़ आए थे तो किसके लिए आए थे? कंडेल नहर सत्याग्रह। अब वो गांधी जी है भाई, वो आंधी जी हैं, तो आपको याद रखना गांधी आंधी है। गांधी जी के आने के पूर्व ही, गांधी जी के आने के पूर्व ही ये जो आंदोलन था, ये सत्याग्रह था, वो क्या हो गया था? सफल हो गया था। तो प्रश्न में आपको ये भी पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ का वह कौन सा सत्याग्रह था, वह कौन सा किसान आंदोलन था जो गांधी जी के आने के पूर्व ही क्या हो गया था? सफल हो गया था। आपको याद रखना कंडेल नहर सत्याग्रह। अब आप समझिए यहां से प्रश्न आपको बहुत सारे बनने वाले। कंडेल नहर सत्याग्रह किसानों का आपके लिए क्या था? सत्याग्रह था, किसानों का आंदोलन था। ये प्रश्न आपको पूछा हुआ है। अब आपको पूछेगा अगला कि अगर गांधी जी आए थे तो किस तिथि पे आए थे? तो गांधी जी आए थे कब? 20 से 21 दिसंबर, दो दिनों के लिए। कब आए थे? ये 20 लिखा है ना भाई, तो याद रखना 1920। क्लियर जी? तो 20-21 दिसंबर 1920 को गांधी जी पहली बार आए थे, गांधी जी का पहला आगमन। तो आपको याद रखना गांधी जी का पहला आगमन था भाई, मतलब गांधी जी दोबारा भी आए होंगे। तो आपको याद रखना ये 20, 20 के बाद क्या आता है? 20, 20 के बाद क्या आता है? 21, 21 के बाद क्या आता है? 22। ये था दिसंबर, दिसंबर के बाद याद रखना है क्या? नवंबर। तो दोबारा।
दोबारा आएंगे, द्वितीय आगमन होगा गांधी जी का, तो आएंगे वो 22 नवंबर को और रहेंगे पूरे 7 दिन, एक हफ्ता। आप गिन लेंगे, पेपर में आपको ऑप्शन देता है, देखो 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, तो आपको याद रखना 28 नवंबर, ठीक है जी। अब गांधी जी बोलते हैं कि क्या तेरा और क्या मेरा, सब चीज जो है वो मातृभूमि का है। तो क्या तेरा, तो आपको याद रखना इसमें 13 साल जोड़ दोगे 1933, तो आपको याद रखना 22 से 28 नवंबर तक 1933 में गांधी जी का द्वितीय आगमन हुआ था। दोनों पेपर में पूछता है भाई, डेट आपके लिए बिकट इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद रखना है, मरत ले पढ़ना है आपको। ये दोनों प्रश्न भी पूछता है, किस लिए आए थे ये पूछता है, कौन सा आंदोलन था, किसान आंदोलन, ये भी पूछता है, किसके दौरान आए थे, तो असहयोग आंदोलन के दौरान आए थे। सब के सब प्रश्न पूछे हुए। खांसी आ रहा है भाई, आप लोग का देन है, आप सब जिम्मेदार हैं। आप बोल रहे हैं Komal Sir बनाइए आप छत्तीसगढ़, और बना रहे हैं तो खांसेंगे भाई, तो इसके लिए आपको बुरा नहीं मानना है। आपको पैसा भेजना है तो आप पैसा भेज सकते हैं। अगले वीडियो में मैं अपना फोन पे नंबर दे दूंगा, सब एक एक करोड़ रुपए भेज देंगे, ठीक है। आगे चले क्या, तो आपको याद रखना 22 से 28 नवंबर 1933 में गांधी जी का दोबारा आगमन हुआ था। अगर गांधी जी आए थे, अब गांधी जी का पूरा स्टोरी है, यहां से आपको याद रखना, यहां से पेपर में प्रश्न आएगा। ये तीन आदमी, आप इमेजिन करिए, मैं गांधी, अब मैं गांधी नहीं बन सकता भैया, मैं गांधी जी बनना भी नहीं चाहता, फालतू दूधी झापड़ काहे खाओगे, लेकिन राष्ट्रपिता कहलाते हैं भाई, बिकट बड़ा नाम है। तो आपको याद रखना, इधर है गांधी जी, इधर है छत्तीसगढ़ के गांधी सुंदरलाल शर्मा जी, और इधर है मौलाना शौकत अली जी। तीनों तीनों कहाँ है? रायपुर। जैसी रायपुर पहुंचे, लेकिन ये गांधी जी जो है हैट्रिक विकेट ले चुके थे। हैट्रिक विकेट मतलब क्या है, तीन ठो आपके लिए सत्याग्रह हुआ था, तीनों सत्याग्रह को पहली बार वो क्या किए थे, इंप्लीमेंट किए थे। और भारत के पहले एक जन क्या थे, व्यक्ति थे जिन्होंने कोई सत्याग्रह या कोई आंदोलन चालू किया और उसमें वो सफल भी रहे। सत्याग्रह हुआ था आपके लिए कहाँ कहाँ, चंपारण सत्याग्रह हुआ था, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन हुआ था, उसके बाद हुआ था आपके पास खेड़ा सत्याग्रह। गांधी जी तीनों को क्या किए थे, संचालित किए थे और तीनों के तीनों को सफल बनाए थे। पूरा जो भारतवर्ष है, पूरा जो देश है, वो गांधी जी को देखना चाहता है कि आखिर ये है कौन गांधी। ना उस टाइम में फेसबुक था, ना व्हाट्सएप था, ना ट्विटर था, ना स्नैपचैट था, ना इंस्टाग्राम था।
सब लोगों को देखने की चाह कि आखिर गांधी जी है कौन। और इधर है छत्तीसगढ़ के गांधी, बीच में है महात्मा गांधी, इधर है मौलाना शौकत अली। रायपुर रेलवे स्टेशन में उतरे, पब्लिक एकदम खचाखच भरा हुआ, जैसे गब्बर इज बैक पिक्चर देखे हो ना, गब्बर निकलता, अक्षय कुमार निकलता है, पूरा पब्लिक ही पब्लिक, वैसी पब्लिक है आपके लिए कहाँ पे, रायपुर रेलवे स्टेशन में। वो रायपुर रेलवे स्टेशन से एक जगह पहुंचते हैं, आपको याद रखना महंत कॉलेज, महंत कॉलेज पहुंचते हैं। डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 20 दिसंबर 1920, 20 दिसंबर 1920 को गांधी जी महंत कॉलेज पहुंचे और महंत कॉलेज में इनका क्या हुआ, जनसभा हुआ। ये सब लोगों को, आम जनता को संबोधित करते हैं, भाषण देते हैं, ऐसा ओजस्वी भाषण देते हैं। छत्तीसगढ़ के लोग विकट आलसी, एसआई तैयारी कर रहे होगे, घर वाले लात मार के उठा रहे कि दौड़ेल जाबे धन्नी जावा, दौड़ेल जाबे धन्नी जा, तेरे कैसा ही बनना है भाई, मेरे कैसा ही बनना है भाई, तो हमको खुद ही उठना चाहिए ना, बिना बोले उठना चाहिए ना। अगर सर का क्लास आ रहा है, मेरा क्लास आ रहा है, किसी क्लास आ रहा है, अगर आपको चीजें फ्री में मिल रही है तो पढ़ना चाहिए ना भाई, बिना बोले पढ़ना चाहिए ना भाई। गांधी जी समझ गए थे, और वो आज से 100 साल पहले की बात है, अभी के लोग कम आलसी, उस टाइम और ज्यादा आलसी रहे होंगे। गांधी जी ओजस्वी भाषण दिए, पूरा पब्लिक जो है रायपुर का पूरा रोड वोड सब जाम। अब यहीं पे एक जन आदमी आए थे, नाम याद रखना उमर सेठ। ये उमर सेठ था धमतरी का भाई। ये बाजू में देख के सुन लिया, आइला गांधी जी जबरदस्त भाषण देता है। अगले दिन गांधी जी को कंडेल ग्राम पहुंचना कहाँ है, धमतरी। और ये आदमी कहाँ का है, धमतरी। जाग फूल माहौल बना देता है फूल कि गांधी जी एक नंबर आदमी, एक तरफा भाषण देता है और सब के सबको गांधी जी को देखना चाहिए। एक तो पूरा देश देखना चाहता है गांधी जी को, अब गांधी जी आने के पहले पूरे माहौल बना दिए। इधर पूरे धमतरी में हड़कंप मचा हुआ है, लोग बुकिंग करवा रहे हैं, अपन को भी गांधी जी को देखना है, गांधी जी को देखना है। इधर छत्तीसगढ़ के गांधी सुंदरलाल शर्मा खुद ही है, मौलाना शौकत अली जी है, खिलाफत आंदोलन के संस्थापक है, वो भी आए हुए हैं। पब्लिक में फुल भीड़। तो आपको याद रखना एक जगह था जानी हुसैन, ये जानी हुसैन का जो बाड़ा था, <coughs> जानी हुसैन का बाड़ा पहले से क्या था, फिक्स था कि गांधी जी यहीं आएंगे, यहीं जनसभा का क्या रखेंगे जी, अपना जनसभा रखेंगे, यही भाषण देंगे। और तो गांधी जी है, गांधी जी देखने लिए पूरा आंधी आ गया, नहीं हो पाया। तब एक जगह था कौन सा, मकई बंध चौक। ये मकई बंद चौक में फिर क्या हुआ, इनका जनसभा हुआ और बिकट भीड़, आए बाएं टाइप का भीड़ था। गांधी जी पहुंचे यहीं पे और गांधी जी बोल रहे हैं हटो जी, मैं ही गांधी जी हूं, मेरे को ऊपर जान दो।
आदमी गांधी कभी देखा नहीं कि कौन गांधी जी है। छत्तीसगढ़िया लोग रहते एक नंबर टेचरहा, अगर उनको बोल देंगे ना फलाना मैं हूं, नहीं मानेगा जब तक उसको कोई बताएगा नहीं। तो दो तीन बार गए, गांधी जी बोल रहे हैं मेरे को वहां भाषण में मेरा इंतजार हो रहा है, पब्लिक बोल रही मेरे को जाने, हम तो जाने से नहीं देंगे, आप गांधी हो ही नहीं सकते करके। ये उमर सेठ देखा था भैया, ये बताता है भैया यही है गांधी जी। और ये उमर सेठ क्या करता है, अपने कंधे में बैठाता है, बाहुबली टाइप का आदमी था सेठ, खाता पीता था छप्पन प्रकार का भोग, सुबह उठता था बोरे बासी खाता था, बॉडी एकदम जबरदस्त बना लिया था। यही आदमी कंधे में बैठाता है और गांधी जी को कहाँ पे स्टेज पे ले जाता है। <coughs> गांधी जी एक दो ठोक शायरी बोले, आदमी लोग को ऐसा ओजस्वी भाषण दिए कि सब के सब बोल रहे हैं अगर भारत माता को आजाद कराएगा तो कौन कराएगा, हम कराएंगे, कौन कराएगा तो कौन कराएंगे, हम कराएंगे। ऐसा ओजस्वी भाषण दिए। यहीं पे एक जन आदमी बैठे हुए थे, कौन, बाजीराव कृदत्त। तो हमको इनका नाम याद रखना, बाजीराव कृदत्त जो थे, इन्होंने गांधी जी के भाषण से प्रभावित होकर 501 रुपए दे दिए। गांधी जी विकट खुश। जैसे हमारे में हम लोग जाते हैं ना लीला देखने, राम लीला देखने, कृष्ण लीला देखने, फरमाइश होता है, आप दस रुपया पंद्रह रुपया <coughs> घर में छत्तीसगढ़िया लोग छठी होता है तो रामायण करा और माइक लगा रहता है, दस रुपया तक देंगे तो उसको भी बोलेंगे कि हाँ माइक में जाके बोलना है, हमारा नाम ला बोलहू तभी हम पैसा देबो, नहीं तो नहीं देवन। अब बोल रहे हैं दस रुपया ग्यारह रुपया चढ़ा रहे हैं रामायण में, बोलो उनकी श्रद्धा भक्ति की जय, उनके कुटुंब परिवार की जय। ग्यारह रुपया में कुटुंब परिवार को देख रहे हो ये छत्तीसगढ़िया लोग, काबर की छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। याद रखना है बाजीराव कृदत्त, ये जो बाजीराव कृदत्त था ये 501 रुपया देता है भाई, और 501 रुपया देता है गांधी जी विकट खुद। गांधी जी अगले दिन कहाँ है, रायपुर आए, तो रायपुर के आनंद वचनालय में, <clears throat> आनंद वचनालय में महिलाओं के सामने भभक भभक के रो देते कि जो हमार तिलक जी है वो आप चल दे ऊपर, ओकर जो विचार है हमारा पूरा भारत देश में फैलाना है, इतना महान आदमी है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। तिलक स्वराज फंड का क्या करना था, स्थापना हुआ था, जिसमें छह माह में एक करोड़ रुपए क्या करना था जी, वसूली करना था। और तिलक जी के जो विचार थे पूरे भारतवर्ष में, पूरे देश भर में उनको फैलाना था, इसीलिए वो आए थे। उनको यहाँ से दो हजार रुपए मिला, पूरे महाकौशल से, पूरे छत्तीसगढ़ से लगभग पच्चीस सौ एक रुपया मिला। गांधी जी भी कटफूस। अब तभी तो गांधी जी बोले दोबारा आऊंगा, तो दोबारा कब आए थे, हम आपको डेट बताए थे ना, तो आपको याद रखना गांधी जी दोबारा आए थे आपके लिए कब, 22 से 28 नवंबर 1933। प्रश्न सब पूछा जाता है, जितना मैं नाम बताया हूं, जितना आपको फैक्ट बताया हूं। क्लियर जी? तो याद आपको सब रखना है। आगे चले क्या, हम देखते हैं ऑप्शन।
ठीक है, आपको याद रखना है असगर अली। ये असगर अली कौन है, यहां से भी आपको प्रश्न बनता है, तो आपको याद रखना है भाई असगर अली। आपके यहाँ क्या हुआ था, खिलाफत समिति, ये जो खिलाफत आंदोलन चला रहे थे ना, खिलाफत समिति का क्या हुआ था, गठन हुआ था। तो इसी दौरान <coughs> क्या हुआ, 1919-20 में क्या हुआ, रायपुर में एक जनसभा हुआ। कब, खिलाफत समिति के टाइम पे, तो खिलाफत आंदोलन के समय तो क्या हुआ, असगर अली साहब ये आए थे कहाँ पे, रायपुर। कब, 1919-20 में। पंडित रविशंकर के साथ इन्होंने क्या किया था, एक जनसभा को संबोधित किया था। ये प्रश्न भी पूछता है कि 1919-20 में पंडित रविशंकर शुक्ल के साथ कौन एक राष्ट्रीय स्तर के नेता ने क्या किया था, जनसभा को संबोधित किया था, भाषण दिया था। आपको याद रखना असगर अली। ये जो वी वी गिरी साहब है इनके बारे में चर्चा होगा, लेकिन अभी नहीं। चलते हैं हम लोग किसके लिए, माखनलाल चतुर्वेदी। यहां से भी आपको प्रश्न पूछता है, तो सबसे पहले याद रखना <clears throat> ये आपके लिए दो ठोक चीजों के लिखे, पर्वत की अभिलाषा और दूसरा एक और क्या किए यहीं पे लिखे थे वो क्या आपके लिए, कर्मवीर पत्रिका। ये दोनों का ये जो रचयिता है, जो लेखक है, रचनाकार हैं, वो हमारे लिए माखनलाल चतुर्वेदी। ये दोनों का जो क्या हुआ था, रचना हुआ था, प्रकाशन हुआ था, ये कहाँ से हुआ है, बिलासपुर से। इसलिए पेपर में पूछा जाता है। अब ये कैसे आए थे उसको भी सुन। 1921 में एक जगह है आपके लिए, कौन सा, बिलासपुर में सनीचरी पड़ाव। सनीचरी जो पड़ाव है यहीं पे आदमी आए और ओजस्वी भाषण। तो आपको पूछता है कि अगर माखनलाल चतुर्वेदी जी आए थे तो किस कारण उसको क्या किया गया था, गिरफ्तार किया गया था, तो क्या कर दिए थे, ओजस्वी भाषण दे दिए थे। क्लियर जी? तो आपको याद रखना ओजस्वी भाषण। जैसे आप समझिए, आप एसआई का तैयारी कर रहे हैं, आप पीएससी का तैयारी कर रहे हैं, आप व्यापम का तैयारी कर रहे हैं। अब ये तो है भाई कवि आदमी, कवि आदमी क्या करता है, कुछ भी कर सकता है। जैसे मैं भी कुछ कुछ चीजें लिखता हूं, तो अगर आप समझिए एसआई का तैयारी कर रहे हैं या व्यापम का तैयारी कर रहे हैं, आपके जीवन में बहुत सारी समस्याएं होंगी। कई लोग क्या करते हैं, सुबह काम में जाते हैं, रात को आते हैं, सुबह थोड़ा टाइम निकाल के पढ़ रहे हैं, रात को टाइम निकाल के पढ़ रहे हैं। <clears throat> जो महिलाएं होती है, जो लड़कियां होती हैं, उनके पास शादी की बहुत सारी समस्याएं रहती, समय बहुत कम रहता है। तो सबके जीवन में कोई ना कोई समस्याएं चलते रहती, लेकिन सबको मंजिल को प्राप्त करना है, ये सबके दिमाग में रहता है। तो इसके लिए मैं एक लाइन लिखा हूं, अगर आपको बोलूं तो आप उस चीज को अपने जीवन से रिलेट करके देखना कि तुम मेरे कहानियों से कैसे अनजान हो। जैसे सबकी गर्लफ्रेंड होती है, वो आप गर्लफ्रेंड का मतलब समझ लिए, वो आपके लिए मंजिल है भाई, आपको उस चीज को पाना है तो समाज में क्या क्या बाधाएं आती है आप उस चीज को समझिए कि तुम मेरे कहानियों से कैसे अनजान हो। जैसे आदमी बार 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 ट्रायल करता है सफलता पाने के लिए, लेकिन एक बार पीएससी मेंस नहीं निकला, दो बार नहीं निकला, तीन बार नहीं निकला, चौथे बार पांचवें बार में आदमी क्या बढ़ रहा है, सफल हो रहा है। तो तुम मेरे कहानियों से कैसे अनजान हो, तुम मेरे गीता हो, मेरे कुरान हो, मैं बस गणित का एक लकीर हूँ, तुम मेरे हाथों की तकदीर हो, मेरे प्यार का ये वादा है एक उम्र से भी ज्यादा है, मेरे प्यार का ये वादा है एक उम्र से भी ज्यादा है, क्योंकि समाज है यही बाधा है, न तू कृष्ण है तो मैं राधा हूँ। ऐसा होता है कि नहीं है? न तू कृष्ण है तो मैं राधा हूँ, ये चीज होता है कि नहीं होता? समाज में बहुत सारी समस्याएं हैं, लोग आपको नहीं समझ पा रहे हैं, हो सकता है आपका बैकग्राउंड वैसा ना हो, आप अपने बैकग्राउंड से ज्यादा चीजों को चाह रहे हो, आपको समाज जो है वो क्या नहीं कर रहा है जी, एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। मैं आपको सिर्फ गर्लफ्रेंड के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये चीजें हैं किस चीज के लिए, जैसे आपको तैयारी करना है, आप उस चीज के लिए लगे हुए लगे हुए हो, लेकिन लोग नहीं समझ पा रहे। क्यों? क्योंकि वो कभी जीवन में तैयारी किए नहीं है, वो इस जो सिनारियो का है, जो पूरे तैयारी की समस्याओं को नहीं समझ रहे। क्लियर जी? तो आपको इन सब चीजों को देखना है। क्लियर? आगे बढ़े क्या? तो हमको चलना है हमारे अगले प्रश्न के लिए। <clears throat> अगला प्रश्न है हमारा क्या, <clears throat> राज्य का पहला जंगल सत्याग्रह किस स्थान पर किया गया था? यह है भाई आपके लिए कौन सा, सिहावा नगरी। कब हुआ था? 1922। प्रश्न में ये भी पूछता है, आपको पूछा है पहला जंगल सत्याग्रह, तो आपको याद रखना पहला जंगल सत्याग्रह राज्य का ये है कि सिहावा नगरी पे हुआ था। आपको याद रखना सा से सिहावा। और जब भी मैं आपको बताऊंगा किसका <clears throat> क्या बोलते हैं सिहावा नगरी, चाहे आदमी आए, अगर धमतरी में है तो तीन लोग हमेशा रहेंगे, कौन? बाबू, सुंदर और नारायण। तो बाबू सुंदर नारायण, याद रखना आपका बाबू बिकट सुंदर है, वही नारायण नारायण करते रहता है। तो आपको याद रखना है कौन? बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव। तो आपको याद रखना है बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव। आपको याद रखना है कौन? सुंदर लाल शर्मा, पंडित सुंदर लाल शर्मा, पंडित सुंदर लाल शर्मा। आपको याद रखना है कौन? नारायण राव मेघावाले या नारायण दास मेघावाले एक ही हैं, आपको याद रखना है। ये ये तीनों के तीनों सिहावा नगरी जब आपके लिए जंगल सत्याग्रह हुआ उसमें क्या थे? नेता थे। लेकिन अगर इसमें भी पूछ देगा कि कौन ओरिजिनल नेता था और कौन दो सहयोगी थे, तो आपको याद रखना है स से सिहावा नगरी और स से याद रखना है क्या? सुंदरलाल शर्मा। ये थे हमारे लिए कौन? नेतृत्वकर्ता।
अब ये दोनों क्या थे जी? सहयोगी थे। तो आपको याद रखना सहयोगी बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, नारायण राव मेघावाले या नारायण दास मेघावाले, ये दोनों क्या थे? सहयोगी थे। आपके लिए नेतृत्वकर्ता कौन है? सुंदरलाल शर्मा। पेपर में पूछा हुआ प्रश्न है, आपको याद रखना। गट्टा सिल्ली, गट्टा सिल्ली, <coughs> रुद्री नवा गांव और आपके लिए तमोरा जंगल सत्याग्रह, ये तीनों हुआ था 1930 में। यहां से भी प्रश्न कई बार पूछे गए हैं, तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है भाई। यहां से आपको देखो गट्टा सिल्ली, ये फिर कहाँ का है? ये भी आपके लिए कहाँ है? धमतरी में है। ये दोनों जगह भी आपके लिए कहाँ पे है? धमतरी पे। तो आपको जिला भी याद रखना है, आपको याद रखना तमोरा, ये तमोरा पड़ता है आपको कहाँ पे? महासमुंद पे। तो आपको याद रखना है गट्टा सिल्ली, याद रखना है आपको रुद्री नवा गांव, ये दोनों कहाँ है? धमतरी में। आपको याद रखना है सिहावा नगरी। जैसे अभी आपके लिए हुआ था कंडेल नहर सत्याग्रह, कंडेल नहर सत्याग्रह में भी यही लोग थे। आपके लिए कौन? बाबू सुंदर नारायण, ये तीनों तीनों लोग और तीनों को जब भी धमतरी के आसपास का होगा ये तीनों लोग हमेशा आपको दिखेंगे। आप दिख रहा है आपको गट्टा सिल्ली, तो गट्टा सिल्ली से मैं याद रखा हूं क्या? गन्ना, कि गन्ना खाते हैं, तो ना से याद रखना आपके लिए क्या? नारायण राव या दास मेघावले, ये क्या थे? इसके नेतृत्व करता थे। क्लियर जी? आपको याद रखना है दो लोग को, और इसमें है आपके लिए कौन? अब ये तो धमतरी का है, मतलब बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव तो रहेंगे, बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव जी। आपको याद रखना है एक और व्यक्ति का नाम जिसे बोला जा रहा है कौन? नत्थू जी जगताप, नत्थू जी जगताप। तो नत्थू जी जो जगताप थे ये इसमें एक्स्ट्रा ऐड हो जाते हैं क्योंकि इसमें सुंदरलाल शर्मा जी नहीं थे ऐसा माना जाता है। क्लियर जी? हमको याद रखना है रुद्री नवा गांव। तो देखिए तीन अलग अलग आंदोलन है, तीनों आंदोलन में अलग अलग लोग क्या है? नेतृत्व करता है। इसमें नेतृत्व करता है कौन आपके लिए? नारायण दास या नारायण राव मेघावाले। आपको याद रखना है यहाँ बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव है, सॉरी यहाँ सुंदरलाल शर्मा, ये रुद्री है। मैं दो वर्ड को पकड़ता हूं भाई, तो क्या होता है आपके लिए? बाबू। तो बाबू भी आपके लिए क्या है? दो वर्ड है। तो आपको याद रखना रुद्री नवा गांव में बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव ये क्या थे? नेतृत्व करता थे। बाकी same to same Narayan Das या नारायण राव मेघावाले, आपको याद रखना नत्थू जी जगताप, ये दोनों दोनों फिर रहेंगे किसमें? रुद्री नवा गांव। आपको याद रखना तमोरा, तमोरा से भी आपको प्रश्न पूछा जाता है, तो तमोरा, तमोरा से याद रखना तमाचा। ये आपको पूछा जाता है कि दयावती, दयावती में बिल्कुल दया नहीं है, वो एक जन को आई और रब ले एक झापड़ मार दी थी, तो उसी को बोलते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या? तमाचा। तो आपको याद रखना ये जो तमाचा मारी थी तो ये थी दयावती नाम की एक लड़की, और किसको मारी थी? एमपी दुबे।
एमपी दुबे नाम का क्या था, एक एसडीओ था। तो 1930 में जब जंगल सत्याग्रह होता है तो दयावती इसको क्या कर देती है, तमाशा मार देती है। किसको, एमपी दुबे को। क्लियर जी। तो आपको याद रखना है क्या, तमोरा जंगल सत्याग्रह। आप ये पूछेंगे इसमें नेतृत्वकर्ता कौन कौन थे, ये ये सब चीजें तो आपको पेपर में आता है ना, नेतृत्वकर्ता। तो आपको याद रखना मोर, मैं आपको याद रख लिया हूं मोर। मेरा कौन है भाई, तो मैं तो शंकर भगवान को मानता हूँ, शंकर जी का विकट बड़ा भक्त हूँ। तो आपको याद रखना क्या, शंकर लाल गनौद वाले, <clears throat> गनौद वाले, ये क्या थे, इसके नेतृत्व करता थे। और दूसरा याद रखना आपको कौन, यति यतन लाल, ये यति यतन लाल ये थे भाई हमारे लिए। दोनों दो लोगों ने क्या किया था, तमोरा जंगल सत्याग्रह हुआ था लगभग आपके लिए कब, 8-9 सितंबर 1930 को। तो उसमें इस जंगल सत्याग्रह में थे कौन आपके लिए, कौन, शंकरलाल गनौद वाले, और दूसरा था आपको लिए यति यतन लाल। आपको याद रखना ये। क्लियर जी। ये यति यतन लाल से एक प्रश्न और पूछा जाता है कि आपके लिए महासमुंद, क्या बोला आपके लिए, महासमुंद में जो आपके लिए क्या है जी, विवेक वर्धन आश्रम है। तो विवेक वर्धन जो आश्रम है इसकी स्थापना इन्होंने करवाया था, किसने, यति यतन लाल जी ने। क्लियर जी। प्रश्न आपको यहाँ से बनते हैं। आगे चले क्या, तो आपके लिए तो यहाँ हो गया था सिहावा नगरी जंगल सत्याग्रह, राज्य का पहला जंगल सत्याग्रह। उसके साथ आपको यहाँ से बहुत सारे प्रश्न। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है आपको फिर से। अगला पूछ रहा है छत्तीसगढ़ स्वराज दल में निम्न में से कौन निर्वाचित नहीं हुआ है। यहां से बहुत सारे प्रश्न आएंगे भाई। देखिए पहली तो आप ये समझिए स्वराज दल था क्या। <clears throat> 1919 में आपके लिए क्या आया था, एक अधिनियम आया था। उस अधिनियम के तहत क्या हुआ कि लोग सोचे, जैसे लालू जी को हम लोग पूछते हैं ना, लालू जी आप काहे राजनीति ज्वाइन किए, लालू जी क्या बोलते हैं कि राजनीति जो है ना कीचड़ है, और कीचड़ को साफ करने के लिए आपको कीचड़ में उतरना पड़ेगा। लालू जी यही बोलते हैं ना। सेम टू सेम क्या हुआ, अगर जो अंग्रेज थे, अंग्रेज क्या बनाते थे, नियम और कानून, तो वो कानून को अगर वहीं से बदलना था तो उसके लिए जैसे अभी हमारे देश में क्या है, लोकसभा है, राज्यसभा है, आपके पास अगर राज्यों में जाओगे तो राज्य विधानमंडल में राज्यसभा मिलता है, आप सॉरी हाँ राज्यसभा मिलता है, और सॉरी विधानसभा मिलता है, और आपको विधान परिषद मिलता है। तो उस टाइम पे क्या होता था, जिस जगह पे क्या करते थे, कानून का निर्माण करते थे, उसको बोला जाता था क्या, केंद्रीय विधानमंडल। तो जो केंद्रीय विधानमंडल था ना, उसमें लोग चुन के जाने चाहते थे ताकि जो सरकार, जो अंग्रेज सरकार गलत नियम बनाता है उस गलत नियम का विरोध किया जा सके। क्लियर जी? उसी दल को बोला गया क्या? स्वराज दल। ये स्वराज दल कांग्रेस के ही बागी लोग जो लोग थे उन्होंने बनाया था। तो इसका निर्माण किसने किया था? मोतीलाल नेहरू। अबे मोतीलाल नेहरू कौन है भाई? पंडित जवाहरलाल नेहरू जा रहे हो ना, उनके फादर है। और यहीं पे थे कौन आपके लिए? चित्तरंजन दास जी। ये दोनों कोई मिलके, ये अध्यक्ष थे, ये महासचिव थे, ये दोनों के दोनों ने क्या किया? स्वराज दल का गठन किया। अब इसमें निर्वाचन हुआ तो निर्वाचन के तहत छत्तीसगढ़ से चार लोग निर्वाचित हुए। तो देखिए इसमें सुंदरलाल जो शर्मा जी थे ये निर्वाचित नहीं हुए थे, इनके जगह हम कौन हुआ था? पंडित रविशंकर शुक्ल। क्लियर जी? आप समझिए चीजों को। ये स्वराज जो लिखा है ना, ये अपने आप में सब चीज बता रहा है। पहले देखो स्व, तो एस बोल रहा है, एस से क्या हो गया आपके लिए? शिवदास डागा। उसके बाद मैं क्या लिखता हूँ? राज, दो बार आर, ठीक है। तो एक आर से याद रखना आपको पंडित रविशंकर शुक्ला, दूसरे आर से याद रखना राघवेंद्र राव। एक नाम याद रख लो कौन? बैरिस्टर छेदीलाल। अगर ई राघवेंद्र राव है तो बैरिस्टर छेदीलाल हमेशा साथ में रहते हैं। आप छत्तीसगढ़ के इतिहास में एक भी प्रश्न बनाओगे आपको हर जगह दिखेंगे दोनों, दोनों कोई भाई भाई हैं, जय और वीरू। तो आपको याद रखना ये जय है तो ये वीरू है बैरिस्टर छेदीलाल। क्लियर जी? आपको याद रखना पंडित सुंदरलाल शर्मा छत्तीसगढ़ के गांधी। आपको ये पंडित रविशंकर शुक्ल है, आपके लिए चर्चा का विषय है, इसके लिए हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। एक और प्रश्न बनाया हूं इसके लिए, आपको याद रखना शिवदास डागा जी, <coughs> यहां से नहीं, ये दोनों से आपको प्रश्न बनेंगे। आपको याद रखना ई राघवेंद्र राव। आपको अगर पूछा जाएगा छत्तीसगढ़ स्वराज दल के अध्यक्ष कौन थे, तो यही थे भाई छत्तीसगढ़ स्वराज दल के अध्यक्ष। कब थे अगर पूछेगा तब बताना है आपको 1925 में। आपको एक प्रश्न यहीं से और पूछता है कि छत्तीसगढ़ के, के पहले गवर्नर कौन बने, तो ये एक व्यक्ति थे जो क्या बने, गवर्नर बने थे। कब बने थे? 1937 में। तो ये दोनों प्रश्न आपको पूछा जाता है, कब कब करके आपको पूछेगा छत्तीसगढ़ के वो पहले कौन थे व्यक्ति थे जो अस्थायी गवर्नर बने थे। आपको गवर्नर करके पूछेगा, लेकिन अस्थायी गवर्नर करके पूछेगा तब बता सकते हैं कौन आपके लिए, ई राघवेंद्र राव। आपको याद रखना है बैरिस्टर छेदीलाल, नाम याद रखना है बैरिस्टर। अगर किसी की उपाधि है तो बहुत बड़ी उपाधि होती है भाई, ठीक है। तो आपको याद रखना ये छत्तीसगढ़ के पहले आदमी थे जो 1913 में कहाँ गए, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी गए, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, और वहां से क्या किए, बीए ऑनर्स करके आए। किस में, किस में, तीन इनका सब्जेक्ट था। एक पहला सब्जेक्ट था इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री और आपका पॉलिटी, तीनों में बीए ऑनर्स करके आए। छत्तीसगढ़ के पहले थे जो क्या के विलायत, मतलब विदेश से क्या करके अपना वकीली करके लौटे थे, इसीलिए इनको बोला जाता है क्या, बैरिस्टर छेदीलाल, ठीक है, बैरिस्टर बोला जाता है। ये कहाँ पे है आपके लिए, लंदन में। आपको याद रखना इनका एक बुक है क्या, हॉलैंड की स्वाधीनता, स्वाधीनता, इसके ऊपर इन्होंने क्या किया था, एक बुक लिखा है हॉलैंड की स्वाधीनता के ऊपर बैरिस्टर छेदीलाल। ये पूछा जाता है कि इनकी जन्म स्थली कहाँ है, ये है भाई कौन सा, अकलतरा। अब ये बताइए, पूछता है छत्तीसगढ़ की अकलतरा कहाँ है, छत्तीसगढ़ के किस जिले पर आपको अकलतरा मिलता है, तो आपको बताना है भाई अकलतरा। और यही अकलतरा है, इसी अकलतरा में एक सीमेंट फैक्ट्री पड़ता है। मेरे को सीमेंट फैक्ट्री का नाम भी बताइए, जब मैं आपको उद्योग पढ़ाऊंगा तो उद्योग में बताऊंगा, लेकिन अभी आपसे मैं दो प्रश्न पूछ रहा हूं, अकलतरा किस जिले में पड़ता है, दूसरा यहाँ कौन सा सीमेंट फैक्ट्री पड़ता है। क्लियर जी, आपको यहाँ से इतने सारे प्रश्न बनेंगे। आगे चले क्या, अगला चलना है हमको, अगला याद रखना है 1937 के प्रांतीय चुनाव में मध्य प्रांत एवं बरार के विधानमंडल के मुख्यमंत्री कौन बने थे। अब आपको याद रखना, पहला प्रश्न ये पूछता है कि आपके लिए क्या हुआ, 1937 में जो प्रांतीय चुनाव हुआ था वो किस अधिनियम के थ्रू होता है, तो 1935 के भारत शासन अधिनियम, इस अधिनियम के थ्रू क्या होता है, भारत में पहली बार क्या होता है आपके लिए मस्त प्रांतीय चुनाव होता है। तो आपको ये अधिनियम याद रखना है। तो इसी में क्या होता है, ये नारायण भास्कर खरे को क्या बनाया जाता है, मुख्यमंत्री। तो आपको पूछेगा ये पंडित रविशंकर जो शुक्ल जी, किनको, पंडित रविशंकर शुक्ल, ये क्या बने थे, ये बने थे आपके लिए क्या, शिक्षा मंत्री। अब ये जब शिक्षा मंत्री बने थे, ये प्रश्न भी पूछा जाता है, और अगर ये शिक्षा मंत्री बने थे तो कौन सा योजना लाए थे, तो ये क्या किए थे, शिक्षा मंदिर योजना लाए थे। तो आपको याद रखना शिक्षा मंदिर योजना, ये दो योजना, सॉरी एक योजना लेके आए थे शिक्षा मंदिर योजना। ये शिक्षा मंदिर योजना क्या था, ये इंपॉर्टेंट है। ये क्या था, यहाँ पे जो नौजवान थे, जो नवयुवक थे, उनके पढ़ाई का जो गुणवत्ता था वो अच्छा नहीं था, इनको लगता था। तो पढ़ाई का जो स्तर है उसको बढ़ाने के लिए इन्होंने शिक्षा मंदिर योजना का क्या किया जी, संचालन प्रारंभ किया। आपको याद रखना शिक्षा मंत्री। ये पहली बार मुख्यमंत्री कब बने ये पूछता है, तो आपको याद रखना कब, 29 जुलाई 1938, एक साल बाद।
चूंकि ये पंडित रविशंकर <coughs> जो शुक्ल है, इनका राष्ट्रीय स्तर के एक नेता है भाई, केवल छत्तीसगढ़ के नहीं बोल रहा हूं, ये राष्ट्रीय स्तर के क्या है आपके लिए नेता हैं। तो ये जब नेता है तो इनका क्या था, इमेज इतना जबरदस्त था कि इनको लोग चाहते थे कि क्या बने ये मुख्यमंत्री, लेकिन ये बन क्या गए थे, शिक्षा मंत्री। बाद में नीतिगत मतभेद होता है और ये जो नारायण भास्कर खरे रहते हैं इस्तीफा दे देते। तब जो नया मुख्यमंत्री बनते हैं वो कौन बनते हैं, पंडित रविशंकर शुक्ला। तो ये तिथि आपको याद रखना है कब बने थे, तो ये मुख्यमंत्री पहली बार बने कब, 29 जुलाई 1938। क्लियर जी, ये प्रश्न आपको पूछा जाता है, आपको याद रखना घनश्याम सिंह गुप्त। ये घनश्याम सिंह गुप्त जब आपके लिए 1937 में मध्य प्रांत एवं बरार में प्रांतीय चुनाव हुआ था, तो ये क्या आपके लिए जो विधानसभा या विधानमंडल बोलो उसके क्या बने थे, अध्यक्ष ये बने थे। ये प्रश्न भी आपको पूछता है और इन्हीं को बोला जाता है वो दूसरे बार आपके लिए पहली बार 1935 में हुआ है, दूसरे बार 1945 में क्या होगा, प्रांतीय चुनाव होगा, उसमें भी मध्य प्रांत और बरार के अध्यक्ष कौन बनेंगे, यही घनश्याम सिंह गुप्त जी। इसीलिए इनको बोला जाता है क्या, छत्तीसगढ़ के विधान पुरुष। तो आपको अगर पूछा जाएगा कि छत्तीसगढ़ के विधान पुरुष किन्हें बोला जाता है, तो आपको याद रखना घनश्याम सिंह गुप्त। आपको याद रखना ई राघवेंद्र राव। ई राघवेंद्र राव इसी 1937 के प्रांतीय चुनाव में क्या बने थे, नेता प्रतिपक्ष। <coughs> लेकिन इससे पहले वो क्या बन चुके थे 1925 में जी आपके लिए क्या जो स्वराज दल था, स्वराज दल के अध्यक्ष थे। 1937 में क्या थे ये, अस्थायी गवर्नर बने थे। बहुत इंपॉर्टेंट नाम है आपके लिए कौन, ई राघवेंद्र राव। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको, अगला प्रश्न 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान रायपुर में किनके द्वारा जुलूस निकाला गया। अब एक जन आदमी है भाई अभी आपके पास, रणवीर सिंह, एक सुपरस्टार है, धदड़ धदड़ वाला, आप देखे होंगे, वो आदमी आएगा भीड़ होगा कि नहीं होगा, और भीड़ होगा मतलब जुलूस होगा। तो आपको याद रखना आरएसएस, जैसे आरएसएस वाले क्या करते हैं, आंदोलन करते हैं ना जी, आपके लिए सेम टू सेम आपको याद रखना आंदोलन से आपको आरएसएस, मैं सपोर्ट करता हूं नहीं करता हूं वाली बात नहीं है भाई, आरएसएस रणवीर सिंह शास्त्री, तो रणवीर सिंह शास्त्री को याद रखना, इनके द्वारा रायपुर में 1942 को क्या निकाला गया जी, <clears throat> जुलूस निकाला गया। आपको याद रखना, यहां से आपको एक प्रश्न और पूछेगा, ठाकुर राम सिंह ये क्या था, एक विद्यार्थी था, और इन्होंने क्या किया, आपको एक डेट याद रखना अगर रख सको, पूछा हुआ है 9 सितंबर 1942। 9 सितंबर 1942 को इन्होंने क्या किया था, नागपुर हाई कोर्ट में, नागपुर आपका हाई कोर्ट में क्या किया था, झंडा फहराया था। ये आपको पूछा जाता है कि नागपुर हाई कोर्ट में किस विद्यार्थी ने आपका क्या किया था, झंडा फहराया था, ठाकुर राम सिंह। पहले तो आपको आंसर ये याद होना चाहिए, उसके बाद आपको दूसरा आपको इसी में याद रखना है कि कब, तो 9 सितंबर एक तिथि आपको पूछता है, याद रखना ठाकुर राम सिंह 1955 में जब देश आजाद हो जाएगा तो रायपुर के विधायक बनेंगे और यही व्यक्ति बाद में क्या करेंगे, फिर पृथक छत्तीसगढ़ की मांग करेंगे। आपको याद रखना है कौन, ठाकुर राम कृष्ण जी। आपको याद रखना आर के पाटिल। आर के पाटिल अगर आपको पूछा है तो इसको पूछा है 1942 में जो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन, इसके भारत छोड़ो आंदोलन के डिप्टी कमिश्नर थे, तो आपको याद रखना डिप्टी कमिश्नर अपॉइंट हुए थे, ठीक है जी। तो आपको अगर ये पूछा जाएगा कि डिप्टी कमिश्नर कौन अपॉइंट हुए थे, आपको याद रखना कौन, आर के पाटिल। ये त्रेतानाथ तिवारी सब पे भारी, इनको भी याद रखना। त्रेतानाथ तिवारी को ये पूछा जाता है कि गांधी जी महंत कॉलेज के पास जिस जगह पर क्या किए थे, भाषण दिए थे, उसी जगह को अभी रायपुर में बोला जाता है क्या, <coughs> गांधी चौक। तो गांधी चौक में आपका 1942 में आपके लिए क्या हुआ था जी, जो जनसभा हुआ था, जनसभा के अध्यक्ष थे या यही क्या कर रहे थे, उसमें नेतृत्व कर रहे थे, ये प्रश्न भी आपको पूछा हुआ है। तो देख रहे हैं आपको एक प्रश्न में कितना प्रश्न पूछता है वो, क्लियर जी। तो आपको चीजों को ऐसे याद रखना है, क्लियर। आपसे मैं एक बस पूछ रहा हूं कि भारत छोड़ो आंदोलन, इसका प्रस्ताव कब पारित हुआ था और ये प्रारंभ कब हुआ था, क्लियर जी। तो ये 8 अगस्त को प्रारंभ हुआ था और नौ सॉरी 8 अगस्त को इसका प्रस्ताव क्या हुआ था, पारित हुआ था 8 अगस्त 1942 को। और आपको याद रखना 9 अगस्त 1942 आंदोलन क्या हो गया था, प्रारंभ हो गया था। और जैसी आंदोलन प्रारंभ हुआ था, गांधी जी के साथ जितने भी शीर्ष नेता थे सभी नेताओं को क्या किया गया था जी, एक जगह का नाम है आगा खां पैलेस। ये आगा खां पैलेस में क्या कर दिए थे, सबको गिरफ्तार करके रख दिए थे। तो आपको याद रखना आगा खां पैलेस, आपको याद रखना 8 अगस्त 1942।
भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ था। 9 अगस्त सुबह 10 बजे आपके लिए क्या हो गया था, ये प्रारंभ हो गया था। आप मेरे कमेंट करके एक बताएंगे कि अगर ये 9 अगस्त 1942 को चालू हुआ था तो किस स्थल से चालू हुआ था? ये पेपर में बहुत बार पूछता है, आप मेरे कमेंट करके बताएंगे। पूछता है छत्तीसगढ़। आगे बढ़े क्या जी, अगला हमको याद रखना है क्या, रायपुर षड्यंत्र केस में कौन शामिल नहीं थे, ठीक है, आप ये याद रखो। जैसे आपको रायपुर जाना है, मैं जैसे बिलासपुर आया हूँ, अब मेरे बिलासपुर से रायपुर जाना है और मैं यहाँ पे एप्लीकेशन कि सर मेरे को जाना मांगता है, अब एकाएक चीजें तो थोड़ा ना हो जाएंगे, तो क्या बोले कल मत जाओ, आपको जाना है परसों। रायपुर कब जाना है, परसों। कब जाना है, परसों। तो आपको याद रखना परसों, तो आपको याद रखना सबसे पहली परसराम, ये लिखा है ना आपके लिए परसराम सोनी। दूसरा आपको र से याद रखना रणवीर सिंह शास्त्री, और स से याद रखना आपको कौन, सुधीर मुखर्जी। ये तीनों के तीनों लोग क्या थे, शामिल थे, ये एक आदमी शामिल नहीं था। तो ये आपको प्रश्न में क्या पूछा है, शामिल नहीं थे। अब आपको याद रखना है इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे, तो नेतृत्वकर्ता, ये प्रश्न आपको और पूछता है सेपरेट। पहला प्रश्न ये है कि कौन कौन शामिल थे, ये तीनों कोई शामिल थे, पूछा हुआ प्रश्न। दूसरा आपको प्रश्न इसी में और पूछता है कि इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे, नेतृत्वकर्ता थे कौन, परसराम सोनी। अब समझिए स्टोरी, आपको एक डेट था चौदह जुलाई, चौदह जुलाई <coughs> 1942, ये क्या किए, सोनी थे। अब सोनी लोग क्या करते हैं, घर में जेवर उवर बनाते हैं क्या, तो ये आदमी क्या बनवा दिया, घर में रिवॉल्वर बना रहा है। और कट्टा बोलते हैं जिसको छत्तीसगढ़ी में जी, कट्टा बना रहे हैं घर में, देसी कट्टा किसी के मारे फोड़ दिए करके। अब ये क्या किए, कट्टा और साथ में जो क्या करते हैं आंसू गैस आता है ना, तो बेहोश करने वाला भी गैस, ये सब के जो नियोजक थे। तो आपको ये पूछता है नेतृत्वकर्ता या नियोजक, मतलब प्लानर पूछेगा। प्लानिंग कौन किया था आपके लिए, रायपुर षड्यंत्र के, रायपुर में षड्यंत्र कर रहे थे, षड्यंत्र करने के लिए एक प्लानिंग कर रहे थे, ये पास नहीं हूं। ये आदमी क्या किया, मस्त रिवॉल्वर धर के, जैसे इंस्टाग्राम में आजकल लोग पोस्ट नहीं करते एक से एक दुनिया भर की फोटो, ये भी आदमी क्या किया मस्त ऐसे खड़े होके, वहां आप देखे होगे सदर बाजार के पास बढ़िया सुरेश बुक डिपो हुआ, कहाँ पहुंचा, सदर बाजार पहुंचा, वहीं पुलिस वाला खड़ा। अब इसका एक जन दुश्मन था और वो दुश्मन का नाम था आपके लिए कौन, शिवनंदन। ये जो शिवनंदन था ना, ये मुखबिर था। तो ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि वो कौन सा क्या था, भेदी था जो आदमी जाके पुलिस को खबर दिया। तो यही मुखबिर था, यही खबरी था शिवनंदन, यही जाके बता देता है कि ये परसराम सोनी, सुधीर मुखर्जी और रणवीर सिंह शास्त्री, ये तीनों के तीनों क्या कर रहे हैं, आप लोग को मारने के लिए कट्टा बना रहे हैं और क्या कर रहे हैं, घर में बम बनाने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आपको याद रखना कौन, परसराम सोनी, आपको याद रखना ये शिवनंदन, ये शिवनंदन ही मुखबिर था। इसी के कारण क्या हुआ, ये जो योजना था वो सफल नहीं हो पाया। नेतृत्वकर्ता पूछेगा, नियोजक पूछेगा, या पूछेगा कौन गिरफ्तार हुआ था, तो गिरफ्तार भी कौन हुआ था आपके लिए याद रखना परसराम सोनी। ये आपको पेपर में कई बार पूछा है। आपको याद रखना रघुनंदन, ये जो रघुनंदन है ना, रायपुर षड्यंत्र केस से जुड़ा हुआ व्यक्ति नहीं है, इसको बोला जाता है क्या, दुर्ग आगजनी, सॉरी दुर्ग कचहरी आगजनी, इससे संबंधित माना जाता है। दुर्ग में क्या हुआ, कचहरी था, वहीं पे ये आदमी आग लगा दे। जैसे 1942 में गांधी जी बोलते हैं कि करो या मरो, अभी आदमी समझ जाता है या करना है या मरना है, इसको कुछ समझ नहीं आया। ये आदमी क्या करता है, पूरे दुर्ग का सबसे खतरनाक आदमी था कौन आपके लिए, रघुनंदन सिंह रोल। इससे अंग्रेजी जो अधिकारी थे, जो पुलिस वाले थे, बम परेशान थे। ये गांधी जी कुछ बोला नहीं है, इंप्लीमेंट के लिए पहले से रेडी रहता था कि हाँ मेरे को ये करना है, मेरे को ये करना है करके। तो ये आदमी क्या करता है, जाता है और पहले तो जितने आपके टेलीफोन के वार थे सबको काट दिए, जितने आपके पोस्ट ऑफिस में क्या आते थे, डाक आते थे ना अंग्रेजों को, सबको अपना दारू बोतल धरता है, उसी में अंदर डाल देता है, माचिस मार देता है, सब वो भी खत्म। और जाता है कचहरी के अंदर, कचहरी के अंदर जाके एक भाग में वो क्या कर देता है, आग लगा देता है। आदमी का नाम याद रखना, एक व्यक्ति का, एक पर्सनालिटी का, जिसका नाम क्या है, रघुनंदन सिंह रोल। तो रघुनंदन सिंह रोल दुर्ग कचहरी आगजनी केस से संबंधित है, ये प्रश्न भी आपको पूछा जाता है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, अग, आपको अगला प्रश्न देखना है, विरासतों के विलयीकरण में किनका विशेष योगदान रहा है। अब देखिए, ये आपको ठाकुर प्यारेलाल जो जी थे, आपका आपको ये पूछेगा ये विलयीकरण कब हुआ, तो छत्तीसगढ़ में टोटल चौदह रियासत, ठीक है जी, चौदह रियासत। <clears throat> आपको मैं चार प्रश्न पूछ रहा हूं, आपको चारों प्रश्न को बताना है। सबसे पहली तो सबसे बड़ा रियासत कौन है, दूसरा आपको सबसे छोटा रियासत बताना है भैया, सबसे छोटी रियासत कौन सी थी, क्लियर। उसके बाद बोलेगा, अगर मान लो बोले कि चलो भाई गोवा घूमने चल चलबो, एक जन आदमी रहता है, सबसे पहले बोलेगा कि हाँ मैं जाऊं, पैसा देने के बारे में वही आदमी पहले नहीं होता। तो आपको दो रूप में पूछता है कि सबसे पहला स्वीकृति किसने दिया था, ठीक है, और सबसे पहले शामिल कौन हुआ था? तो चौदह रियासत है, आपको चार प्रश्न यहाँ से बनेंगे, चारों प्रश्न आपको मेरे को बताना है, पूछता है छत्तीसगढ़। अभी मैं बता रहा हूँ ये विलयीकरण का डेट, ये प्रश्न आपको पेपर में बार बार और बार बार पूछता है। एक जनवरी 1948 इस तिथि में क्या हुआ, जो छत्तीसगढ़ के चौदह रियासत थे, छत्तीसगढ़ के जो चौदह शासक थे, उन्होंने क्या किया, विलय पत्रिका में अपना साइन किया कि हम भारत में अपने मन से मिलना चाहते हैं। क्लियर जी, आपको याद रखना है पंडित रविशंकर अच्छा अच्छा सबसे पहले तो आपको याद रखना है ठाकुर प्यारेलाल, ये जो ठाकुर प्यारेलाल जी थे ये थे अध्यक्ष जब आपके लिए विलयीकरण हुआ तब। <coughs> आपको याद रखना जयनारायण पांडे ये थे आपके लिए सचिव। आपको याद रखना पंडित रविशंकर शुक्ल जी, ये पंडित रविशंकर शुक्ल जी 1938 में और 1945 में दो बार क्या थे, सीएम थे। ठीक है जी, तो आपको पूछता है किसका विशेष योगदान था, तो इनका विशेष योगदान था। तो ये प्रश्न भी पूछा हुआ है कि किनका विशेष योगदान था। आपको ये प्रश्न भी पूछा है कि जब विलयीकरण हुआ तो सीजी स्टेट ऑफ काउंसिल जो हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे, आपको याद रखना है कौन, ठाकुर प्यारेलाल। आपको पूछेगा सचिव कौन थे, आप बताओगे क्या, जय नारायण पांडे। क्लियर जी, प्रश्न ये सब पूछा हुआ है आपको। क्लियर, आगे बढ़े क्या, अगले प्रश्न के लिए बढ़ते हैं हम लोग। बोल रहे हैं राज्य के प्रथम मिल मजदूर आंदोलन के प्रणेता कौन थे, तो आपको याद रखना है पहले मिल मजदूर आंदोलन हुआ है तो ये मिल कौन सा मिल है। ठीक है जी, आपको याद रखना बीएनसी बंगाल नागपुर, और सी से याद रखना कॉटन मिल। अब यहां से भी दो तीन प्रश्न पूछा जाता है, ये बीएनसी मिल है और राज्य का पहला सूती वस्त्र उद्योग है, कॉटन मिल है, सूती वस्त्र उद्योग। राज्य का एकमात्र, राज्य का एकमात्र सूती वस्त्र उद्योग है, ये भी याद रखना है। आप इसको पूछेगा इसका स्थापना कब हुआ था, तो आपको याद रखना 1892 इसका स्थापना हुआ था। पूछेगा पहले जब ये कंपनी है बीएनसी, इसका नाम था पहले सीपी मिल्स, ये सीपी मिल्स था। सीपी मिल्स से आपके लिए कब बीएनसी मिल कब बना, तो आपको याद रखना 1897। तो आपको इसका नाम परिवर्तन हुआ सीपी मिल्स, पहले इसका मालिक कोई अलग था, 4-5 साल घाटा में चला, वो मालिक बेच दिया, तो अगला जब मालिक आया तो उसका नाम रखा BNC, Bengal Nagpur cotton mill. तो चार प्रश्न आपको यहाँ से बन रहा है। इसी मिल पे क्या हुआ, <clears throat> छत्तीसगढ़ में लगातार 37 दिनों तक हड़ताल हुआ, किनके द्वारा, मजदूरों के द्वारा। और ये याद रखना, जब 1920 डेट आपको पूछा हुआ है कब होता है करके, 1920 में होता है, लगातार 37 दिन तक होता है। और 1920 तक 37 दिनों तक किसी भी मिल में होने वाला भारत का सबसे लंबे दिनों तक 37 दिनों तक चलने वाला हड़ताल था। कुछ बुक में इसको 36 भी दिया है, आप देखोगे, लेकिन वो आंसर 37 ले लिया है, इसलिए मैं आपको 37 पढ़ा रहा हूँ। क्लियर जी? तो आपको याद रखना, लगातार 37 दिनों तक हड़ताल चला था 1920 में। इसके प्रणेता कौन थे आपके लिए, आपको याद रखना ठाकुर प्यारेलाल जी। तो ये ठाकुर प्यारेलाल जी, आप देख लेते हैं वी वी गिरी, ये वी वी गिरी कौन है? वी वी गिरी वही आपके लिए हैं, ये क्या थे, राष्ट्रीय मजदूर संघ के नेता थे। तो ये राष्ट्रीय मजदूर संघ के नेता है। तो आपको ये प्रश्न पूछा जाता है कि 1920 का आपके लिए बीएनसी मिल मजदूर आंदोलन में कौन से एक राष्ट्रीय नेता का छत्तीसगढ़ आगमन हुआ था, बताना है आपको कौन, वी वी गिरी। अगर आपको ये आंदोलन का कारण पूछेंगे, कारण आपके लिए इंपॉर्टेंट है ना, पहले का 1920 वाले का आपको याद रखना है तीन कारण थे, जिसमें सबसे पहला कारण था क्या, कार्यावधि का अधिक होना। सुबह पांच बजे जाते थे और शाम को छह बजे आते थे, तेरह घंटा काम कराया जाता था भाई यहाँ के लोगों के द्वारा। तेरह घंटा समझ रहे हो ना, पहले बिजली था ना कुछ, आदमी गाय है गरवा है और खुद का लड़का है पति है और सांस नहीं लेने सांस नहीं लेने देने वाली सास है ससुर है, सबको देखना पड़ता था। ऐसे 12-13 घंटा आप काम करोगे शरीर पूरा दरर जाया रहेगा। तो ये था कार्यावधि कम हो। दूसरा वर्किंग कंडीशन अच्छा होना चाहिए। जैसे आप ट्यूशन पढ़ोगे और आपको एकदम जहां पे एकदम क्राउड है वहीं पे ट्यूशन करवा देंगे, बनेगा क्या, आपके लिए चाहिए पीसफुल एरिया। तो आपको याद रखना कार्यावधि का क्या कम करने के लिए हुआ था। दूसरा कार्य स्थल को अच्छा करने के लिए, कार्यस्थल की जो स्थिति है उसको अच्छा करे करके हुआ था, ठीक है जी, और वेतन में बढ़ोतरी हो करके। तो आपको ये तीनों क्या याद रखना है, रीजन, तीनों कारण याद रखना है, जिसके वजह से लगातार सैंतीस दिनों तक भारत का सर्वाधिक दिनों तक चलने वाला हड़ताल कहाँ हुआ था, राजनांदगांव में। बीएनसी मिल कहाँ पे है भाई आपके लिए, राजनांदगांव में। इसके प्रणेता थे हमारे लिए ठाकुर प्यारेलाल। इसी के टाइम पे एक राष्ट्रीय स्तर के मजदूर संघ के नेता का छत्तीसगढ़ आगमन हुआ था, नाम है उनका वीवी गिरी। <coughs> रामचंद्र सखाराम। ये क्या हुआ था आपके लिए, पहला इलेक्शन कब हुआ था, उन्नीस सौ सैंतीस में। उन्नीस सौ सैंतीस में जब इसी बीएनसी मिल में क्या होगा, तीसरा तृतीय आपके लिए क्या होगा, आंदोलन होगा, मिल मजदूर आंदोलन का। तो इस व्यक्ति को कहां से बुलाएंगे, नागपुर से। किनको बुलाया जाता है, रामचंद्र सखाराम। ये स्पेशल गेस्ट रहते हैं, ये भी आपके लिए मजदूर संघ से जुड़े हुए हैं। तो आपको याद रखना है तृतीय मिल मजदूर आंदोलन में आते हैं। कारण पूछेगा भाई, किस कारण से आए थे। अब देखिए आपके लिए <clears throat> इसी टाइम में <clears throat> दस प्रतिशत वेतन कटौती करता था जो कंपनी है वो, तो इस कटौती के विरोध में क्या किया गया, आंदोलन किया गया। फिर इसके प्रणेता कौन थे हमारे लिए, ठाकुर प्यारेलाल जी। आपको याद रखना कारण, ये कारण पूछता है आपको, प्रणेता पूछता है ठाकुर प्यारेलाल। क्लियर जी। आपको याद रखना राजा लीलाधर सिंह, यहां से भी आपको एक प्रश्न पूछता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आजाद हो रहा था तो पूछता है किस रियासत में, तो सक्ती रियासत। सक्ती रियासत में क्या चल रहा था, किसान आंदोलन। तो आपको यही पूछता है कि जब देश आजाद हो रहा था या उन्नीस सौ सैंतालीस में छत्तीसगढ़ के किस रियासत में क्या चल रहा था, किसान आंदोलन। आपको याद रखना है किसान आंदोलन किसका, सक्ती रियासत का। याद रखना उस टाइम यहाँ के राजा कौन थे, राजा लीलाधर सिंह। क्लियर, आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको क्या, <clears throat> राज्य निर्माण के समय कितने जिले थे, आपको याद रखना है तीन, छह, सोलह, अट्ठाईस। चर्चा कर लेते हैं सबसे पहले। आपको याद रखना अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ इकसठ में क्या हुआ, मध्य प्रांत एवं बरार का क्या हुआ था जी, <coughs> गठन हुआ था। इसी में ये प्रश्न आपको पूछता है छत्तीसगढ़ पीएससी, छत्तीसगढ़ व्यापम, आपको याद रखना अठारह सौ बैसठ छत्तीसगढ़ स्वतंत्र या पृथक संभाग बना। ये प्रश्न भी आपको कई बार पूछता है, कई बार।
जब ये पृथक संभाग बना तो इसी टाइम पे छत्तीसगढ़ में टोटल कितने थे जी? केवल तीन ठो जिले थे। जिले का मेरे एक नाम आप कमेंट करके बताएंगे, एकदम आसान है, आप जान रहे हो, ठीक है जी। <clears throat> तो पहला और दूसरा याद रखना है, दो जगह तो खुद हमारे COCO का ब्रांच है, तो आपको याद रखना है दो ठो ब्रांच कहाँ कहाँ है, और तीसरा एक जगह आपके लिए कहाँ है, उड़ीसा में। ये तीनों जगह का आपको नाम बताना है। उसके बाद याद रखना अच्छा है, जब देश उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ, जब आपके पास क्या हुआ, रियासतों का विलयीकरण हुआ, तो रियासतों के विलयीकरण के पश्चात छत्तीसगढ़ में आपके पास कितना, छह जिले थे। आपको याद रखना सोलह, ये है आपके लिए राज्य निर्माण के समय, राज्य निर्माण के समय मतलब दो हज़ार की बात कर रहा है, एक नवंबर दो हज़ार को हमारे पास सोलह जिले थे, तो यही तो पूछा है क्या, तो आपको याद रखना ये, और ये है अट्ठाईस, ये आपके लिए वर्तमान है जिले। क्लियर जी? आप किसी के दिमाग में किसी के पेट में अगर नहीं पच रहा होगा तो चीजें बताता हूँ। अब आप कमेंट करोगे कि सर तीस ठक हवय का, तैंतीस ठक हवय का, बत्तीस ठक हवय का, समझो चीजों को। अभी केवल है भाई सत्ताईस ठो जिला था, अभी अट्ठाईसवां जिला बना है, कौन सा? गौरेला पेंड्रा मरवाही। किससे अलग होकर? बिलासपुर से अलग होकर। अगला इसी में आपको प्रश्न पूछेगा कि दसवां भू आवेष्टित जिला कौन सा है? छत्तीसगढ़ में पहले नौ ठो भू आवेष्टित जिले थे, दसवां भू आवेष्टित जिला कौन सा बना है? बिलासपुर। या इसी को एक नए रूप में पूछ सकता है, नवीनतम भू आवेष्टित जिला कौन सा है? बिलासपुर। दो प्रश्न आपको यहां से भी बनते हैं। क्लियर जी? आपको चीजों को देखना है कैसे। आप लाइसेंस बनवाने गए हो, जब लाइसेंस बनवाने के लिए जाओगे तो लाइसेंस बनवाने जाओगे तुरंत पहले दिन आपको परमानेंट लाइसेंस नहीं देता, पहले आपको लर्निंग लाइसेंस बनवाना पड़ता। और लर्निंग लाइसेंस बनवाओगे छह महीना बाद उस लर्निंग लाइसेंस को अगर आप परमानेंट नहीं करवाए तो लाइसेंस क्या हो जाता है, बेकार हो जाता है, इनवैलिड हो जाता है। सेम टू सेम चीज है। सरकार अभी घोषणा किया है, आप देख रहे होगे कि कोरिया से अलग होगा आपके लिए क्या, मनेन्द्रगढ़, खड़गवां, चिरमिरी, इधर आप जांजगीर चांपा से सक्ती का सुने होंगे, उधर राजनांदगांव नीचे और ऊपर अलग टूट रहा है, इधर खैरागढ़, छुही खदान, गंडई। उसके बाद अगर राजनांदगांव का नीचे देखोगे तो नीचे में भी क्या टूट रहा है, वो मोहला मानगढ़, अंबागढ़ चौकी। आप ये सब सुने हो ना, तो ये भाई घोषणा है।
राजपत्र है, दो तीन ठो राजपत्र जारी होता है, तो एक राजपत्र अभी जारी हुआ है या एक और राजपत्र जारी होगा, उस दिन से लिखेगा कि आज से ये जिले क्या हो गए, प्रभावी। तो जिस दिन प्रभावी करके आएगा हमारे माननीय बघेल जी एक तो फिर से राजपत्र जारी करवाएंगे, उस दिन से वो जो लर्निंग लाइसेंस था वो परमानेंट हो जाएगा। अभी केवल घोषणा मात्र है, बना नहीं है। बनेगा तो हम उसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे, ये हमारे तरफ से आपको एश्योरिटी, हम गारंटी देते हैं भाई हम एक नया वीडियो लेके आएंगे। तो अभी अपने दिमाग में किसी प्रकार का कोई डाउट, कोई संशय ना रखे। क्लियर? आगे बढ़े क्या, हमारे लिए प्रश्न हो गया। अगला प्रश्न, अंतिम प्रश्न देखते हैं, निम्न में से सुमेलित नहीं है, आपको सुमेलित नहीं है बोल रहा है। छत्तीसगढ़ विरो, विरोधी मंच ठाकुर प्यारेलाल जी सही है। <clears throat> छत्तीसगढ़ महासभा डॉक्टर खूबचंद बघेल सही है। <clears throat> छत्तीसगढ़ भातृ संघ डॉक्टर खूबचंद बघेल सही है। आपको याद रखना छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा नहीं, ये सही नहीं है। ये था किनका, डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी का, ये उनके द्वारा बनाया गया था भाई। अब देखो इसका अगर डेट याद रखो, ये चारों के चारों आपसे प्रश्न में पूछता है, तो आपको ये केवल चारों याद रखना है भाई। सबसे पहले याद रखना आपका देश आजाद कब हुआ था, कब हुआ था भाई, उन्नीस सौ सैंतालीस, एक साल पहले। क्लियर, एकदम याद करना, कोई दिक्कत आपको याद रखना है इससे दस साल बाद उन्नीस सौ छप्पन। क्लियर जी। अब ये छप्पन है, इसमें कितना जोड़े हैं, प्लस दस, इसमें आप जोड़ दो प्लस ग्यारह, तो आपके लिए क्या आएगा नाइनटीन सिक्सटी सेवन। कोई दिक्कत, पाँच छः छः सात। अब ये इसको उल्टा कर दो, उन्नीस सौ ये छः, इसको इस सॉरी उन्नीस सौ ये सड़सठ है, आपको अगला हो जाएगा छिहत्तर। तो इसको सात को पहले ले आना, छह को बाद में ले जाना, कोई दिक्कत नहीं। तो आपके पास ये चार चीजें क्लियर। अब आपके लिए एक नवंबर आपके लिए दो हज़ार में बना क्या राज्य, लेकिन क्या राज्य उसी दिन बन गया होगा क्या? तो इसका निर्माण का कार्यक्रम बहुत पहले चल रहा था, बहुत पहले से लोग छत्तीसगढ़ के पृथक छत्तीसगढ़ का मांग कर रहे थे। तो उसी दौरान छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन किया गया ठाकुर प्यारेलाल जी के द्वारा, छत्तीसगढ़ महासभा का गठन किया गया डॉक्टर खूबचंद बघेल के द्वारा नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में। आपको याद रखना छत्तीसगढ़ भातृ संघ का गठन किया गया डॉक्टर खूबचंद बघेल के द्वारा नाइनटीन सिक्सटी सेवन पे। आपको याद रखना छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा ये डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी के द्वारा नाइनटीन सेवेंटी सिक्स पे। क्लियर जी, ये सब चीजें थी कि नहीं थी, आपको याद रखना इसमें और सब चीजें देखो, आपको पूछेगा छत्तीसगढ़ के पहले या प्रथम स्वप्न दृष्टा कौन थे? स्वप्न दृष्टा मतलब जो आदमी पहली बार सपना देखा होगा कि हमको हमारा छत्तीसगढ़ चाहिए। माना जाता है 1918 से किनको? पंडित सुंदरलाल शर्मा। सुंदरलाल शर्मा, यही सुंदरलाल शर्मा है क्या जी? छत्तीसगढ़ के, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? गांधी। और इनको ही छत्तीसगढ़ के पहले स्वप्न दृष्टा बोला जाता है। छत्तीसगढ़ के अगर इन्हीं को बोलेंगे संकल्पकार, पहले संकल्पकार, छत्तीसगढ़ के स्वप्न दृष्टा, छत्तीसगढ़ के गांधी। आदमी का नाम याद रखना है कौन? पंडित सुंदरलाल शर्मा। ये तीनों रूप में पूछा जाता है, आपको याद रखना। ठाकुर प्यारे लाल जी भाई, ठाकुर प्यारे लाल जी, इनको छत्तीसगढ़ में सहकारिता के जनक माने जाते हैं। छत्तीसगढ़ के त्याग पुरुष बोला जाता है इनको, त्याग मूर्ति बोला जाता है। ठीक है जी, आपको पूछेंगे श्रमिक या फिर मजदूर, मजदूर, मजदूर आंदोलन के जनक, ये सब कौन है आपके लिए? ठाकुर प्यारे लाल। तो आपको प्रश्न इस प्रकार से बनते हैं। क्लियर जी? तो कोशिश किया हूं मैं आपको चीजों को ज्यादा से ज्यादा चीजों को एक जगह रखूं और आपको चीजों को बता सकूं। क्लियर जी? अगर आपको चीजें अच्छा लगा होगा, ये क्लास अच्छा लगा होगा, तो आप इसको लाइक करें, कमेंट करें, साथ में अपने दोस्तों के साथ क्या करें, इसको शेयर करें। क्लियर जी? तो आप निरंतर COCO के साथ पढ़ते रहिए और निरंतर बढ़ते रहिए। आप जो चीज सोच रहे हैं वो चीज पाएं, ये हमारी कामना है। और Competition Community आपके हर कदम में आपके साथ है। किसी भी प्रकार का आपको कोई क्वेरी पूछना होगा तो आप हमारे कॉन्टेक्ट नंबर पे क्या कर सकते हैं, कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। क्लियर जी? तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के लिए, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।